मैं कहूँगा सीएस यहाँ है, बाकी सब सिलेबस नीचे है।
प्रैक्टिसिंग में पैसा कितना है? हाँ।
Past attempt paper is key to success.
तो कोई एक ऐसा बच्चा है, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस होगा कि आपको लगा ये तो क्लियर होने नहीं वाला बट हो गया हो, क्या एडवाइस हो कि जॉब अच्छा है, टीचिंग अच्छा है कि प्रैक्टिस अच्छा है?
ये इलेक्ट हमारी जो काउंटिंग होती है, आप बिलीव नहीं करोगे, ये काउंटिंग चलती है रात रात भर तक, है ना। और इसके लिए गवर्नमेंट के लोग आते हैं। मेरे कई सारे फ्रेंड्स 50 लाख तक पहुंच गए हैं पर एनम जॉब में, राइट। कई सारे फ्रेंड्स अभी भी 25 लाख पर एनम में है।
इसमें भी मेरा सबसे पहला सवाल होगा, टीचिंग में कितना पैसा है?
मुझे देवेंद्र देशपांडे सर ने मुझे बुला के बोला कि don't give my introduction, my introduction is the president the ICSI।
hmm.
और हमारे इंस्टीट्यूट की लीडरशिप का एकदम अच्छा रूल पता है क्या है? Once you become the chairman, now you cannot hold any other post below the chairman.
और मेरे को जानना है क्या चेयरमैन को सैलरी मिलती है आईसीएस?
<laughs> किसी के, किसी के यूट्यूब पे 2.5 लाख सब्सक्राइबर हैं, 20% भी उनसे पढ़े हैं तो 50,000 स्टूडेंट होते हैं। अभी 50,000 एक बच्चा एक कोचिंग को अगर 15,000 20,000 भी देता है तो आप लगाओ 50 करोड़ से ज़्यादा पैसे हो गए, 100 करोड़ तक भी पहुंच जाते हैं। मैं कई सारे हमारे सीएस प्रैक्टिसिंग लोगों को जानता हूं जिनकी practice above 2 to 3 crore है। Institute of company secretaries of India वो sponsored, sponsor of that particular programme, जहां पे मोदी जी ने वो बड़ा सा एक घंटा बजाकर।
सो गाइस, क्या आप लोगों को ये जानने में इंटरेस्ट है कि सीएस प्रैक्टिस में कितना पैसा होता होगा, या सीएस एम्प्लॉयमेंट में कितना पैसा होता होगा, या सीएस प्रोफेसर्स कितना पैसा अर्न करते हैं? या आपके माइंड में कभी भी कंफ्यूजन आया है कि हम फर्म में जाए या एम्प्लॉयमेंट में जाए? तो ये पॉडकास्ट बिल्कुल आप लोगों के लिए है, क्योंकि आज के पॉडकास्ट में मैं आपको एक ऐसे इंडिविजुअल से मिलवाने वाली हूँ जिसने सीएस के सारे स्कोप में एक्सपीरियंस ले रखा है, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट हो, चाहे वो फर्म हो, चाहे वो प्रोफेसर का हो, या चाहे वो इंस्टीट्यूट का चेयरमैनशिप हो। यस गाइस, मैं बात कर रही हूँ CS Deepak Kewalia सर की। गाइस, उन्हें सीएस प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस है, वो हेड सीएस है एक कंपनी के, वो प्रोफेसर भी है जो बच्चों को पढ़ाते हैं, प्लस वो आईसीएसआई jodhpur chapter के चेयरमैन भी रह चुके हैं। सबसे बेस्ट पार्ट है, उन्होंने इस पॉडकास्ट में इन सारे चीजों की रियल इनकम भी रिवील की है कि आपको किस में कितना पैसा मिल सकता है, किस में कितना काम होता है। Sir, thank you so much, आप अपना इतना प्रीशियस टाइम निकालकर हमारे साथ पॉडकास्ट में जुड़े हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा सबसे पहला क्वेश्चन ये होगा कि आपको कैसा लग रहा है इस पॉडकास्ट में आके?
अ, सच बताऊं तो मुझे ऐसा लग रहा है कोई सपने जैसा है।
<laughs> सर अब ज्यादा
<laughs> चलिए, वैसे मैं रियल ट्रुथ बताऊं कि when I saw your family of one lakh thirty thousand people of YouTube and fifty five thousand around in Instagram, तो आई एम फीलिंग गुड कि uh, एक ऐसे पर्सन के साथ मैं बैठा हूँ जिससे जिससे जो सवाल आने वाले हैं और जो जवाब जाने वाले हैं वो ओरिजिनली स्टूडेंट या मेंबर्स को पता चलेगा कि चीज़ें क्या होती है, कैसे होती है।
हम्म।
मैं अपनी लाइफ एक्सपीरियंस शायद अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं बताऊंगा। तो I am feeling very good basically.
Actually and uh, सबसे मेन चीज़ है कि आप ना एक जो सी एस ज़्यादा से ज़्यादा टीचिंग में जा सकता है, प्रैक्टिसिंग में जा सकता है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन सकता है, चेयरमैन बन सकता है, ये सारी चीज़ें जॉब कर सकता है, आपके पास है तो मेरे पास तो बहुत सारे क्वेश्चंस है। The first and most basic question जो मैं मेरे सारे पॉडकास्ट गेस्ट से पूछती हूँ कि why you chose C S and क्या आप थोड़ा सा भी रिग्रेट करते हो अभी सी एस को सिलेक्ट करके?
देखिए, अगर आप बात करेंगे कि वाई आई चूज सी एस और सेकंड क्वेश्चन है कि रिग्रेट, तो मैं पहले सेकंड क्वेश्चन का आंसर दूंगा कि रिग्रेट तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि this is one of most prestigious profession जो मैं आजकल फील कर पाया हूँ। कभी भी किसी को अपना नाम डायरेक्ट नहीं बताता हूँ, सी एस दीपक केवलिया बोल के बताता हूँ, और विद फुल प्राउड फीलिंग। मेरे पास लॉ डिग्री भी है but I am in C S profession, तो रिग्रेट बिल्कुल नहीं है। अब चूज क्यों किया, तो मुझे लगता है कि मैं आपको एकदम बेसिक से अपनी स्टोरी बताता हूँ, राइट। टेंथ क्लास में मैं था, फिफ्टी पॉइंट थ्री थ्री परसेंटेज बने थे बेसिकली।
सर ब्रेक लेते हैं इसमें एक सेकेंड।
<laughs> यस, सिक्स हंड्रेड में से तीन सौ एक, दिस वाज माई टोटल।
50.33% टेंथ में,
और uh, अगले क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा आपको और सरप्राइज करूंगा। ट्वेल्थ में भी फिफ्टी परसेंट बने थे, वहां पे थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव टोटल हुई थी सिक्स फिफ्टी में से, आरबीएससी राजस्थान बोर्ड से।
तो आपको कॉन्फिडेंस कैसे आया कि मैं सीएस कर लूंगा?
<laughs> अभी मैं आपको ना एकदम फैक्ट के साथ बताता हूँ। ग्रेजुएशन चल रहा था, मैंने ग्रेजुएशन के बाद सीएस स्टार्ट किया है, तो ये भी आ, मुझे लगता है कि व्यूअर्स के लिए एक अच्छा आ, जवाब होगा कि मैंने ट्वेल्थ के बाद यानी कि तीन साल बाद सीएस स्टार्ट किया। लोग ट्वेल्थ के बाद स्टार्ट कर देते हैं, तो अगर कोई बच्चा फेल भी हो रहा है तो अभी भी मेरे से तीन साल आगे है। बीकॉम जब मैं कर रहा था अपनी ग्रेजुएशन में, तो एक बार फैमिली डिस्कशन में मेरे फादर ने मुझसे पूछा कि व्हाट टू डू नाउ. हमारे सेटल्ड बिजनेस है, मिठाई का बिजनेस है और एग्रीकल्चर का अच्छा हमारा काम है। तो पापा ने मुझसे पूछा कि क्या करना है, तो मुझे पता भी नहीं था कि मुझे क्या करना है।
तब बहुत सारी रिसर्च करने के बाद पता चला कि क्योंकि मुझे इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज़ जैसे सब्जेक्ट से प्यार था, लॉ भी बीकॉम में मुझे अच्छी लग रही थी, then I choose to do CS. फिर ऐसा हुआ कि पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बीकॉम के बाद सीएस स्टार्ट करी, एग्जीक्यूटिव, प्रोफेशनल, कुछ एकदम पास, कुछ अटेम्प्ट के साथ। बट इसका मुझे जो सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ, ये नोट करने वाली बात है कि जब मैंने एमकॉम किया, मैं एमकॉम इन एबीएसटी हूँ, इन बिजनेस स्टडीज़, राजस्थान की यूनिवर्सिटी है महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी अजमेर, वहाँ से मैंने किया and I got third rank in my MCom. तो आप ऐसे चेक कर सकते हो कि टेंथ में फिफ्टी और एमकॉम में थर्ड रैंक।
ये it is because of I guess CS का नॉलेज और स्टडीज।
<laughs> एग्जैक्टली, अगर मैं सीएस नहीं कर रहा होता तो शायद मैं एलएलबी भी नहीं करता। साथ ही साथ अगर मैं सीएस नहीं कर रहा होता तो एमकॉम में मेरे इतने परसेंटेज नहीं बनते। मैंने वहाँ पे कॉर्पोरेट अकाउंटिंग पढ़ा, मैंने टैक्स पढ़ा वहाँ पे, जो मेरे मेरी मोहब्बत है टैक्स, मैंने वहाँ टैक्स पढ़ा। वही टैक्स जब मैंने एमकॉम में दिया तो मुझे समझ में आया कि यार मैं इतना ज़्यादा पढ़ चुका हूँ, अभी मुझे इतना सा एग्जाम देना है, और मैं बहुत कम पढ़ाई करके एमकॉम में मैं टॉप किया। और मेरे साथ बैठने वाले जो मेरे होम टाउन, मैं जब जैसलमेर में था ट्वेल्थ क्लास तक, I belong to Jaisalmer basically, तो जब मैं ट्वेल्थ क्लास तक जैसलमेर में था तो मेरे साथ में मेरे ही बैच के वो लोग सब एग्जाम देने वाले थे। जब पहले फिफ्टी परसेंट थे तब वही सारे फ्रेंड्स वगैरह सब लोग, and I got, when I got third rank in university, तो सब लोग बोले कि क्या ये ऐसे जन्म कुंडली पे <laughs> डेफिनेटली ये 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 मैं हंड्रेड परसेंट इसका पूरा पूरा श्रेय सीएस को दूँगा।
हम्म, सीएस का जादू। <laughs>
और आ, मैं अगर मैं, मैं आपके सारे व्यूअर्स को ये बात बताना चाहूँगा कि when you are doing CS, तो एक बात पक्का से मान के चलो कि सीएस कोर्स में जो जो चीजें हम लोग पढ़ रहे हैं ना, वो कहीं पर भी काम आ सकती है। मैं बहुत लोकल लेवल से अगर आपको बताऊँ तो जूनियर अकाउंटेंट का जो सिलेबस है वो भी यहाँ पे सेम हो जाता है, तो आप गवर्नमेंट जॉब में भी जा सकते हो। सीएस कुछ दिन पहले अभी बातचीत चल रही थी, अगर सीएस ना बने तो क्या, वो वो बच्चा जो सीएस की एक्चुअली पढ़ाई कर चुका है वो सीएस बने ना बने, उस वो अपनी लाइफ में कभी फेल नहीं होगा, क्योंकि उसने जूनियर अकाउंटेंट की तैयारी कर ली, उसने अकाउंट ऑफिसर की तैयारी कर ली, उसने नेट की तैयारी कर ली, सारे सिलेबस सीएस से मिलते जुलते हो, या फिर मैं कहूँगा सीएस यहाँ है बाकी सब सिलेबस नीचे है।
हम्म। एक्चुअली मैं इस बात पे बिल्कुल अग्री करती हूँ, क्योंकि there is one of my friend जो सीएस नहीं बन पाया, प्रोफेशनल एग्जाम में ही दे रहा है, but he is earning forty thousand per month, जबकि वो बना भी नहीं है सीएस अब तक।
एग्जैक्टली यस। तो जैसे अभी अभी मैं कई सारी कंपनीज के लिए काम करता हूँ मैं, तो मुझे कई सारी कंपनीज में ना जो प्रमोटर्स या डायरेक्टर्स होते हैं वो मुझे बोलते हैं कि सर कोई ऐसा पर्सन दो जिसने सीएस की पढ़ाई कर रखी है।
और हम वो उसे अच्छा पेमेंट करते हैं क्योंकि उनके यहाँ पे जो बेसिक स्टाफ है उससे हमारे सीएस पढ़ा हुआ बच्चा ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, उसको ज़्यादा बेसिक नॉलेज होता है। तो जो आप कह रहे हो फोर्टी थाउजेंड, तो वो अभी एक्सपीरियंस मैं भी ले रहा हूँ।
ओ
बहुत सारे लोगों की जॉब जो मेरे जरिए लग रही है वो अच्छी इसी वजह से मिल रही है बिकॉज उन्होंने सीएस वाली पढ़ाई कर रखी है।
ओके। तो सर अब जैसे आप बता रहे हो कि आप इतने सारे कंपनीज के साथ काम किए हो, आप कंसल्टेंसी में हो, टीचिंग में हो, जॉब में थे, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो, चेयरमैन थे। सो स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिसिंग के साथ। सर सबसे पहला एकदम इंपॉर्टेंट सवाल, प्रैक्टिसिंग में पैसा कितना है
<laughs> अ, अब मैं आपको इसका जवाब इसलिए एकदम एग्जैक्ट नहीं दे पाऊंगा क्योंकि यहाँ पे ना मिनिमम और मैक्सिमम है। देखो, अगर आप मैक्सिमम की बात करेंगे तो स्काई इज द लिमिट. मैं कई सारे हमारे सीएस प्रैक्टिसिंग लोगों को जानता हूं जिनकी practice above two to three crore है, उनका practising revenue above two to three crore है पर एनम।
पर एनम?
और कई सारे उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो फाइव करोड़ तक पहुंच गए हैं। मर्चेंट बैंकिंग फर्म्स जो चला रहे हैं हमारे प्रैक्टिसिंग मेंबर्स, उनका तो कुछ हम कह ही नहीं सकते। वो एक एक IPO की फीस बीस बीस पच्चीस पच्चीस लाख रुपए ले लेते हैं। सपोज उन्होंने साल के बीस एसएमई IPO के, मैं एसएमई IPO की बात कर रहा हूँ, बीस कर लिए तो चार करोड़ तो उनके एसएमई IPO से रिसिप्ट हो गई। तो यहाँ पर रिसिप्ट की बात करें तो sky is the limit. Starting जो काम करता है उसको थोड़ा सा स्ट्रगल रहता है because it all depends on networking. आपके नेटवर्क कैसे क्रिएट हो रहे हैं, नेटवर्क आपने कैसे बनाए हैं पहले। सम पीपल क्या करते हैं, वो लोग कुछ साल जॉब किया, जॉब के बाद वो प्रैक्टिस में आ जाते हैं।
हम्म।
तो ड्यूरिंग जॉब उन्होंने, उन्होंने जो नेटवर्क क्रिएट किया है उस नेटवर्क से उनकी प्रैक्टिस एस्टेब्लिश हो जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने होम टाउन में स्मॉल लेवल से प्रैक्टिस शुरू करते हैं, उनके रिश्तेदार इतने सारे होते हैं कि उनको एक अ, अच्छा स्टार्ट दे देते हैं। तो अ, इसे हम लोग कहेंगे कि दस बारह लाख से चार पाँच करोड़ तक तो मैं लोगों को जानता हूँ। बाकी जो एक्सेप्शन है वो तो पूरे अ, दुनिया को पता है, पूरे देश को पता है, पूरे सी एस मेंबर स्टूडेंट सबको पता है कि जो पाँच करोड़ से ज़्यादा वाली फर्म्स कौन सी है।
ओके।
कुछ ऐसी फर्म्स हैं, दिल्ली बेस्ड फर्म्स हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, कई बार सही नहीं होता है, बट वो हमारे लीडर्स भी हैं कई सारे।
हम्म।
कुछ लोग हैं जो लीडर्स नहीं है लेकिन वो कई सारे स्टेजेस पर हमें दिखते हैं, सेशंस वगैरह लेते हैं, उनकी फर्म्स का नाम भी आता है, तो they are earning more than five crore too.
Okay, मतलब इट्स लाइक कि sky is the limit for practicing.
Yes yes yes
तो जिसको प्रैक्टिस करनी है, जिसको इंटरेस्ट आ रहा है, आप उनको क्या एडवाइस करोगे, क्या चैलेंजेस उन्हें फेस करने पड़े?
देखो, प्रैक्टिस सेटअप करने का जो मैं, देखो मैं अब मैं होल प्रैक्टिस मैं मैं कंसल्टेंसी करता हूँ, ठीक है, बट मैं कई सारे लोगों से जब जुड़ा हुआ हूँ तो मुझे ये बात पता है कि प्रैक्टिस सेटअप करने के लिए सिस्टम कैसे सेट होता है।
स्मॉल टाउन में, पहले हम स्मॉल टाउन की बात कर रहे चलेगा ना?
हम्म हम्म
स्मॉल टाउन में क्या होता है, आपके पास जीएसटी का काम कर सकते हो, आप ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन का काम कर सकते हो, आप इनकम टैक्स का काम कर सकते हो, और इसके अलावा आप फाइनेंस के लिए फाइनेंस एडवाइजर डीएसए टाइप का भी काम कर सकते हो। तो इनिशियल लेवल पे ना आपको सब काम शुरू कर देने चाहिए। पता है क्या होता है, जैसे आपने पाँच एरिया पकड़े, उन पाँच एरिया में से कोई एक एरिया ऐसा होगा वो हिट कर जाएगा, तो बाय डिफॉल्ट वो जो दूसरे चार एरिया है वो आपके स्टाफ के लिए बच जाएँगे या आपके जूनियर्स के लिए बच जाएँगे। तो कोई पर्सन ऐसा होगा जो जीएसटी में हिट कर जाएगा तो उसकी जीएसटी की प्रैक्टिस चलेगी। अब मैं अपन कोर कंपनी सेक्रेटरी की बात करें तो बड़ी सिटीज, जैसे मैं आपको बताऊँ दिल्ली, मुंबई या इस तरह की जो बड़ी सिटीज जहाँ की पॉपुलेशन 25 लाख से ज्यादा है, मैं उन सिटीज की अगर बात करूँ तो वहाँ पे तो आप कॉर्पोरेट प्रैक्टिस भी स्टार्ट कर सकते हो, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो। आपके 10 दोस्त होने चाहिए जो ऑलरेडी कंपनीज में हो, वो ऑटोमेटिकली आपको काम देंगे, वो काम दिलाएँगे आपको।
हम्म
तो यहाँ पे नेटवर्किंग अगर आपकी है तो you can become a good practising company secretary. अभी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, देखो जैसे S M E I P O वाला सेगमेंट आया, अभी वो सबसे ज़्यादा हिट कर रहा है। उससे पहले अगर आपने देखा हो तो ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट बैंक्स जो लेती थी वो सर्च रिपोर्ट वगैरह जो आर ओ सी सर्च होता है, उससे पहले जीएसटी जब आया था तो हमने जीएसटी में बहुत अच्छी एंट्री ली थी।
हम्म हम्म हम्म।
2017 में मुझे याद है Institute of Company Secretaries of India वो sponsored sponsor of that particular programme, जहां पे मोदी जी ने वो बड़ा सा एक घंटा बजाकर और जीएसटी को लॉन्च किया था 30 जून 2017 की रात को। तो पूरे हर मीडिया में, हर चैनल में पीछे आईसीएसआई लिखा हुआ था, तो वहां से हमारा जीएसटी का भी स्कोप शुरू हो गया है। तो स्मॉल टाउन के लिए सारे, बड़े टाउन के लिए एसएमई हो गया, सेबी से रिलेटेड लिस्टेड कंपनीज का काम हो गया। नेटवर्किंग अच्छी है तो काम अच्छा होगा।
ओके मतलब बहुत एकदम क्रक्स में आपने समझा दिया बहुत अच्छे से कि प्रैक्टिसिंग में क्या क्या है। सर अब मेरे को ना ये चीज बहुत इंटरेस्ट ला रही है कि सब सही चल रहा है, आपका प्रैक्टिसिंग है, सब है, फिर आपको चेयरमैनशिप में क्यों इंटरेस्ट आई? आप जोधपुर चैप्टर के चेयरमैन बने, ठीक है, और मेरे को जानना है क्या चेयरमैन को सैलरी मिलती है आईसीएस?
<laughs> देखिए, चेयरमैनशिप जो है ना वो कभी भी पेड जॉब या पेड वाला काम नहीं है। यहाँ पे इंस्टीट्यूट को हम सर्विसेज दे रहे हैं। ये बात पता है कि शौक का विषय है, है ना।
हम्म हम्म।
इसे मैं अच्छे शब्दों में कहूँ तो मेरा शौक था मुझे लोगों के बीच में जाकर बात करना, उनकी समस्याएं सुनना और उस, उनकी समस्याओं को आगे तक पहुंचाने का शौक था। तो आई मैंने 2019 में इलेक्शन फाइट किया, मैनेजिंग कमेटी मेंबर बन गया मैं, और फिर चेयरमैन बन गया 22 में।
सर क्या प्रोसीजर होता है चेयरमैन बनने का ये सब?
अच्छा देखो क्या है, हमारे यहाँ पे ना चैप्टर्स हैं इंडिया में, अप्रोक्सीमेटली 70-72 चैप्टर्स हैं, इनकी ग्रेडिंग है। तो जैसे अभी आजकल जो इनकी ग्रेडिंग चल रही है, गोल्ड, प्लेटिनम, नीचे वाला सिल्वर, इस तरह से कैटेगरी, डायमंड, ऐसा करके। तो जो हायर कैटेगरी के जो जो चैप्टर्स होते हैं वहां पर भी इलेक्शन होते हैं, लोअर कैटेगरी के जो चैप्टर्स होते हैं वहां पर भी हमारा इलेक्शन होता है, ठीक है। इलेक्शन में वोटिंग होती है जहां पे वोट सिर्फ मेंबर दे सकता है।
हम्म।
यहाँ पे मेन गाइडलाइन ये है कि वो मेंबर जिसका प्रोफेशनल एड्रेस जिस शहर का है उस शहर में वोट देता है। वोट देकर वो सात कैंडिडेट इलेक्ट करता है। चेयरमैन का इलेक्शन नहीं होता है, मैनेजिंग कमेटी मेंबर का इलेक्शन होता है।
हम्म।
ये जो वोटिंग होती है ये भी दो टाइप की होती है। पहला जो वोटिंग का टाइप है वो है प्रेफरेंशियल वोटिंग। अगर आपने ना कंपनी लॉ में अगर एक चैप्टर पढ़ रखा है प्रेफरेंशियल वाला, वो वो वैसा ही जैसा हमारा प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, ठीक वैसे ही बड़े चैप्टर्स की
हाँ हाँ हाँ। Sorry to disturb sir, but president का भी जानना चाहूंगी मैं कि <laughs>
अरे <laughs> देखिए क्या होता है आपको है ना, जैसे जितने कैंडिडेट खड़े हैं, जो मैं बड़े चैप्टर्स की बात कर रहा हूँ प्लेटिनम है ना, जितने कैंडिडेट खड़े हैं ना, आपको हर कैंडिडेट को नंबरिंग वोट देना है। जैसे आपने से फॉर एग्जांपल मैं खड़ा हूं, आपने मेरे को वन वोट दिया, कोई पर्सन है बी सी डी ऐसे लोग खड़े हैं, आपको बी अच्छा लग रहा है, बी को सेकंड दिया, सी को थर्ड वोट दिया।
हम्म।
तो अब क्या होता है जब काउंटिंग होगी इनकी, ये बड़ा ही ट्रिकी है ना, जब इनकी काउंटिंग होगी ना तो एलिमिनेशन राउंड भी होंगे और प्रेफरेंशियल राउंड भी होंगे।
हम्म हम्म।
तो काउंटिंग कैसे होती है, जैसे फर्स्ट प्रेफरेंस आपने जिसको दिया है as a managing committee member, उसको पहले साइड में रख लेंगे।
हम्म।
फिर एक कोटा बनता है। कोटे का मतलब क्या हो गया, जैसे सपोज सौ मेंबर हैं और सात लोग खड़े हैं, तो हंड्रेड डिवाइड बाय सेवन जो नंबर आता है, उतने number of first preference vote मिल गए किसी को।
हम्म।
फर्स्ट मतलब एक नंबर अगर बहुत सारे मेंबर्स ने उसको दिया है तो वो पर्सन आ गया, इलेक्ट हो गया। ऐसे ऐसे करके ऊपर से इलेक्शन शुरू होता है, फिर नीचे से एलिमिनेशन राउंड शुरू होता है। देखा जाता है कि सबसे कम वोट किसको है।
कम वोट किसको मिला है, हाँ।
अब वो एलिमिनेट हो रहा है ना, तो जो व्यक्ति एलिमिनेट हो रहा है उस व्यक्ति का सेकंड प्रेफरेंस, से फॉर एग्जांपल मैं एलिमिनेट हो गया तो और मुझे आपने सेकंड प्रेफरेंस वोट दिया, मुझे आपने फर्स्ट प्रेफरेंस वोट दिया था और मैं एलिमिनेट हो गया। अब आपने जिसको सेकंड प्रेफरेंस दिया है ना, वो वोट, वो सेकंड प्रेफरेंस फर्स्ट बन जाएगा जो अभी इन है। से फॉर एग्जांपल राम श्याम मोहन तीन जने खड़े हैं, राम एलिमिनेट हो रहा है, आपने राम को फर्स्ट दिया था और राम एलिमिनेट हो रहा है।
हम्म हम्म।
अब श्याम को आपने टू, टू वोट दिया था, दो, दो नंबर दिया था, क्योंकि राम एलिमिनेट हो गया है, अब श्याम को एक वोट करके काउंट हो जाएगा और श्याम ऊपर पहुंच जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो एलिमिनेशन राउंड होता है और सिलेक्शन राउंड होता है।
ओ।
बड़ा ट्रिकी है जब ये इलेक्ट, हमारी जो काउंटिंग होती है, आप बिलीव नहीं करोगे, ये काउंटिंग चलती है रात रात भर तक, है ना। और इसके लिए गवर्नमेंट के लोग आते हैं, मतलब हमारे इलेक्शन में हम लोग जो है ना वो आ, जो मेंबर्स के अलावा गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स आते हैं, क्योंकि ये उन्हीं को ही आता है जो जैसा मैंने आपको बताया राज्यसभा का जो चुनाव होता है या प्रेसिडेंट का जो चुनाव होता है उस तरह से होता है।
हाँ हाँ।
ये एक हो गया। अब जो स्मॉल चैप्टर्स हैं, लाइक ऐसे चैप्टर जो सिल्वर कैटेगरी के हैं या उसके नीचे गोल्ड कैटेगरी के हैं, जो नीचे वाले चैप्टर्स हैं आई एम नॉट श्योर, मैं एकदम कैटेगरी वाइज मैं डिफाइन नहीं कर पा रहा हूँ एकदम से, बट आप इसको ऐसा समझिए जैसे जयपुर हायर वाली कैटेगरी में, जोधपुर चैप्टर लोअर वाली कैटेगरी में।
हम्म।
तो लोअर कैटेगरी के जो चैप्टर्स हैं, जो स्मॉल चैप्टर्स हैं, उसमें आपको सात वोट देना है। मतलब कि टोटल जितने भी लोग खड़े हैं आपने one two three four five six seven seven आपको इलेक्ट करना है।
हम्म।
अब किसी भी व्यक्ति को जैसे आपने दो भी वोट, दो नंबर भी दिया है, तीन नंबर भी दिया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसका एक वोट काउंट होगा।
ओ।
मतलब जैसे आपने मेरे को दो नंबर वोट दिया तो मेरा भी एक वोट काउंट होगा।
हाँ हाँ।
इस तरह से वो बहुत ईजी होता है।
अंडरस्टूड।
उसमें क्या होता है कि मेरे को अगर सातवें नंबर पे, छठे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, किसी नंबर पे भी अगर वोट दिया तो मेरा एक वोट हो गया।
हम्म।
इस तरह से वोट के बंडल में सबसे ज्यादा वोट जिसके पास आता है वो first second third fourth five six ऐसे करके सेवन मैनेजिंग कमेटी मेंबर बनते हैं।
ओ,
जब ये मैनेजिंग कमेटी मेंबर बन गए, अब इनका इलेक्शन होता है आपस में,
अच्छा, वो लोग आपस में किसी एक को चेयरमैन बन।
चेयरमैन बनाते हैं। और हमारे इंस्टीट्यूट की लीडरशिप का एकदम अच्छा रूल पता है क्या है? Once you become the chairman, now you cannot hold any other post below the chairman
O, in future.
in future. कभी भी आप चेयरमैन का चुनाव वापस नहीं लड़ सकते। आप तो पहली बात तो आप अगली बार से कभी चुनाव नहीं लड़ सकते।
ओ।
मैं एक बार चेयरमैन बन गया, अब मैं चैप्टर का इलेक्शन नहीं लड़ सकता, मुझे रीजनल काउंसिल का इलेक्शन लड़ना है, आई कैन डू.
हम्म। अच्छा।
अभी क्या होगा, मैं ट्रेजरर था, मैं 2019 में ट्रेजरर था, इसलिए मैं 2020 में सेक्रेटरी बना और 2021 में भी मैं सेक्रेटरी बना।
हम्म।
अब मैं फोर्थ ईयर में था। अच्छा, ये जो सात लोग है ना, ये चार साल तक रहेंगे, हर चार चार साल में वापस इलेक्शन होते हैं। 18 के लास्ट में हुए थे तो 19, 20, 21, 22, एक चार साल हो गया। अभी जो अभी जो कमिटीज चल रही है या जो रीजनल काउंसिल में, सेंट्रल काउंसिल में चल रही है, वो 23, 24, 25, 26 ऐसे चार साल के लिए चल रही है। चार साल के बाद फिर से इलेक्शन होगा। जो सेक्रेटरी, ट्रेजरर वगैरह बना वो लड़ सकते हैं इलेक्शन, बट चेयरमैन वापस इलेक्शन नहीं लड़ सकता।
हम्म।
यानी कि हर साल चार लोग इलेक्शन लड़ने से आउट हो जाते हैं।
हम्म।
इसके कुछ पॉजिटिव भी है, कुछ नेगेटिव भी है। पॉजिटिव ये है कि नए लोगों को फ़ायदा मिलता है। नेगेटिव ये है कि वो व्यक्ति जिसने बहुत सारी चीज़ें सोच रखी है उसके लिए साल भर बहुत कम होता है। यानी कि तीन महीने चार महीने सीखने में लग जाते हैं, उसको काम करने के लिए, सेवाएं देने के लिए छह महीने मिलते हैं या आठ महीने मिलते
हम्म। इन डिटेल बता दिया आपने तो चेयरमैन का, प्रेसिडेंट का, and I am <laughs> I am very much sure बहुत बच्चों को ये काम आने वाला, क्लैरिटी मिलने वाली, क्योंकि मुझे अब तक इतना आइडिया नहीं था।
हैं। अंदर से नेता बाहर निकला। <laughs> हाँ।
नाउ अब चेयरमैन बने हैं तो इसके कुछ तो फायदे होते होंगे ना?
चेयरमैन बनने का सबसे बड़ा फायदा ये है कि हम चेयरमैन हैं आईसीएसआई के किसी चैप्टर के, है ना। मैं एक बहुत पुरानी बात बता, पुरानी नहीं, 2022 की बात बताता हूँ। I was hosting दी जो हमारा जब डिग्री वगैरह मिलती है कॉन्वोकेशन, तो मैं NIRC का कॉन्वोकेशन होस्ट कर रहा था, तो मुझे देवेंद्र देशपांडे सर ने मुझे बुला के बोला कि don't give my introduction, my introduction is the president the ICSI।
हम्म। hmm.
तो चेयरमैन होना खुद अपने आप में एक इंट्रोडक्शन बन जाता है। मैं लाइफ टाइम अपने साथ में रखूंगा ex chairman ICSI Jodhpur chapter. ये सबसे बड़ा फायदा है as far as dignity is concern, but no monetary benefits are there, it is purely a service.
Giving back to our community, right?
<laughs> Yes yes yes, हाँ, this is our alma mater, ICSI is our alma mater and it is our responsibility कि हम उसके लिए कुछ करें।
So हाँ
तो I give. अभी कुछ आगे टाइम मिलेगा तो और भी करेंगे ना।
सर अभी कर ही रहे हो आप।
<laughs> बिल्कुल।
सो सर हमने प्रैक्टिसिंग देखी, हमने चेयरमैनशिप देखी, अब हम आ जाते हैं टीचिंग पर। इसमें भी मेरा सबसे पहला सवाल होगा, टीचिंग में कितना पैसा है? <laughs>
<laughs> देखिए, अभी अभी का एकदम बहुत खतरनाक क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा है कि टीचिंग में कितना पैसा है। फेस टू फेस पढ़ाते हैं, सामने बच्चे बैठे होते हैं, बच्चे खुद काउंटिंग कर लेते हैं कि हमारी फीस इतनी मल्टीप्लाइड बाय इतना इतना पैसा है। बट ऑनलाइन जो क्लासेस पढ़ाते हैं उसमें तो अब मैं क्या ही बताऊं, किसी को नहीं पता होता है, वर्चुअल दुनिया है, sky is the limit again I will say. कई सारे हमारे बड़े टीचर्स हैं जो करोड़ में कमा रहे हैं, कई सारे मेरे जैसे हैं जो हजारों ही कमा रहे हैं, छोटे टीचर।
अच्छा, बट सर मतलब एक फिगर कुछ देना हो तो अप्रॉक्स रेंज।
<laughs> हाँ, एक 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 ऑनलाइन क्लासेस में एक बार हिट होने के बाद मुझे लगता है कि वन सी आर से अबव सब टीचर्स जाते हैं, फाइव सी आर तक पहुंच जाते हैं। देखो मैं आपको ना इसमें एक, मैं बिना नाम दिए बताता हूँ, ठीक है।
बिल्कुल।
अपने इंडिया में कुछ ऐसी क्लासेस हैं, है ना, बहुत सारी ऐसी क्लासेस हैं जिनका एक बहुत बड़ी दुनिया है, जिनकी खुद की एक अच्छी आ, लोग, मतलब मैं कहूँगा ऑडियंस क्रिएट हो गई है। तो जब किसी की ऑडियंस अगर दो लाख की क्रिएट हो गई है, आप सोचिए ना, कोई दो लाख यूट्यूब पे अगर हैं, आप उसको मल्टीप्लाई कर लो ना, अगर ट्वेंटी परसेंट भी उसका अगर उन्होंने पढ़ाए हैं बच्चे, आप उसको फीस से मल्टीप्लाई कर दो, फिफ्टी करोड़ तक पहुंच जाएगा। आप ऐसा समझो किसी के किसी के यूट्यूब पे ढाई लाख सब्सक्राइबर हैं, ट्वेंटी परसेंट भी उनसे पढ़े हैं तो फिफ्टी थाउजेंड स्टूडेंट होते हैं। अभी फिफ्टी थाउजेंड एक बच्चा एक कोचिंग को अगर पंद्रह हज़ार बीस हज़ार भी देता है तो आप लगाओ फिफ्टी करोड़ से ज़्यादा पैसे हो गए, हंड्रेड करोड़ तक भी पहुंच जाते हैं कई सारे। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी इंडस्ट्री है ये। आ, <laughs>
Wow, I mean I am shock.
कि मैंने कभी बच्चों से ज़्यादा फीस नहीं ली, कभी नहीं ली ज़्यादा फीस।
हम्म।
और अगर कभी फीस दिखाने के लिए ज़्यादा रखनी भी होती तो पीछे एक डिस्काउंट फैक्टर भी हमेशा रहता है। ये सेवा है। टीचिंग में कभी कोई पर्सन तब तक नहीं हिट होगा जब तक टीचिंग उसका पैशन ना हो। लाइक मी, मेरे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज थी, मैंने टीचिंग को चूज किया, टीचिंग वाज my passion.
जब कोई पर्सन पैशन को प्रोफेशन बना देता है ना तो आप यकीन मानो अच्छा ही कमाएगा। वो मार्केट कितना कैटर कर रहा है उस पर डिपेंड करता है। अगर आप फेस टू फेस क्लासेस में, मैं फेस टू फेस क्लासेस में था पहले, तो मैं जोधपुर और आसपास के गांवों को कैटर करता था, तो मेरा ऑडियंस ही मेरी उतनी है, तो मेरी अर्निंग भी उतनी रहेगी।
हम्म।
अभी मैं लास्ट कुछ दिनों से मैं ऑनलाइन में एंटर हो चुका हूँ, राइट?
हाँ हाँ।
तो मेरी ऑडियंस बड़ी हो गई तो मेरा मार्केट भी बड़ा हो गया। तो हंड्रेड करोड़ वाले भी हैं और दस लाख वाले भी हैं।
ना बिल्कुल।
Teaching is very very tough task है ना। अच्छा हंड्रेड करोड़ की जब अपन बात करते हैं ना तो वो ऑर्गेनाइजेशन होता है, होल ऑर्गेनाइजेशन होता है, उसमें बहुत सारे टीचर्स होते हैं, उनका रेवेन्यू, उनका अलग अलग, देखो C A, C S, C M A, फिर लॉ, इस तरह से बहुत सारे ऐसे सेगमेंट है जिनकी फीसेस भी बहुत सारी होती है, तो कमा सकते हैं लोग।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म,
<laughs> बट हम किसी का नाम लेके उसको रिवील नहीं कर सकते, बट दिख जाता है।
वाह। हाँ बिल्कुल। बट बट कमाते हैं, मतलब टीचिंग में भी अच्छा खासा पैसा है।
हाँ हाँ हाँ, यस यस यस।
तो सर आप लाइक टीचर इतने सालों से आपका एक्सपीरियंस है टीचिंग का, तो कोई एक ऐसा बच्चा है, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस होगा कि आपको लगा ये तो क्लियर होने नहीं वाला, बट हो गया हो।
वैसे हर बैच में होता है ना, हर बैच में होता है।
हाँ।
अभी अभी रिसेंट में मैंने जैसा अभी अभी कुछ दिन पहले अभी अपनी जब बात चल रही थी, अभी लेटेस्ट में वो खुशहाल करके एक लड़का था, है ना, वो ग्रुप वन क्लियर हो गया। अनबिलीवेबल है ना, क्लास में बंक मार रहा है, कर रहा है, बट पता है क्यों पास हुआ? उसने लास्ट वाले टू मंथ्स में बहुत ज़्यादा अच्छा कर लिया। इसको मैं ना एक, एक टिप देता हूँ, चलेगा आपको मैं टिप दे दूँ बच्चों को।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अगर जो पर्सन पढ़ेगा वो बनेगा।
हम्म।
टिप का मतलब यहाँ पे क्या है, आपको अपना एक है ना खुद को समझना होगा कि आ, वो कैसे समझ सकता है, कैसे पढ़ सकता है। जैसे कोई स्टूडेंट होता है उसको लिख के समझ में आता है, तो जैसे मैं खुशहाल का एग्जांपल दे रहा हूँ, खुशहाल ने लिखता गया लिखता गया लिखता गया, उसने कॉपी भर डाली, दो महीने में उसने को चार पाँच पाँच छह नोटबुक भर दी, सारे पास्ट अटेम्प्ट क्वेश्चंस नोटबुक में लिख के और पढ़ाई कर ली।
हम्म।
एक आयुश्री करके स्टूडेंट है, ठीक है, वो वो फर्स्ट ग्रुप पास हो गई एकदम से, है ना। उसने क्या किया, उसको बोल के सुन के याद होता था, तो उसने सारी के सारे पास्ट अटेम्प्ट क्वेश्चन रिकॉर्ड करके अपने मोबाइल में डाल दिए, वो दिन में दो बार उसको सुनती थी। अब मैं ये बच्चे क्यों नाम याद रह जाते हैं, क्योंकि उन्होंने कुछ हटके किया है।
ओ।
मेरे लिए पास होने, मुझे लग रहा, मुझे पता भी नहीं था पास होंगे कि नहीं होंगे, but they cleared. Mehnaz Ansari करके एक all India rank holder student थी, उसका तो मुझे कंफर्म पता था। वो मुझे याद इसलिए है क्योंकि अ, अलग टाइप की सिचुएशन से उसने पढ़ाई में जंप किया, जंप करके उसने पढ़ाई करा, अभी बड़ी अच्छी कंपनी में वो अभी as a compliance officer job कर रही है। इस तरह से बहुत सारी अ, एक और पटेल ही है, Neha Patel तो आपका नाम है, निशा पटेल, हाँ, AHEMEDABAD बेस्ड लड़की थी, वो हमारे जोधपुर से उसका कुछ लिंक था, पढ़ने के लिए आई थी।
हाँ। <laughs>
She was my first batch student. वो एक एक अटेम्प्ट फेल होके फिर वो आई थी।
हम्म।
तो जब वो मेरे से टैक्स पढ़ी उसके 78 मार्क्स है। मैंने कहा तुम क्या करके लाए हो, टैक्स में 78 उस वक्त लाना बड़ा टफ था, बट नहीं आते थे इतने मार्क्स, है ना, और उसके 78 मार्क्स है।
हम्म। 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 हम्म।
वो अभी वो भी अभी एक अच्छी AHEMEDABAD की कंपनी में, अच्छी कंपनी में, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, अच्छी कंपनी में वो COMPLIANCE OFFICER के तौर पे काम कर रही है।
हम्म। हम्म।
कई सारे बच्चे इसी वजह से याद रहते हैं।
तो मतलब इस सब में कॉमन आप लोगों ने ऑब्जर्व किया कि पास्ट पेपर्स पे लोगों ने बहुत ध्यान दिया था, इसलिए मैं
मैं इसमें मैं थोड़ा सा आपको रोकूंगा, सॉरी।
हाँ।
पास अटेम्प्ट पेपर is key to success. अगर किसी पर्सन ने पास अटेम्प्ट पेपर को समझ लिया तो सात में से छह पेपर, एग्जीक्यूटिव की बात करो, सात में से छह पेपर उसी के बेस्ड आते हैं, एक पेपर कई बार हटके आ जाता है।
आउट ऑफ ब्लू आता है डेफिनेटली।
हाँ, तो आप इसमें दो है, पास अटेम्प्ट पेपर और दूसरा है कि कुछ भी छोड़ना नहीं है, क्योंकि इंस्टीट्यूट का एक पेपर ऐसा होता है उसमें जो आप छोड़ के गए हो ना उसी में से ही क्वेश्चन पूछेंगे।
हम्म।
मतलब मैं आपको बताऊंगा, मर्जर एंड एक्विजिशन करके एक पहले एफएम में चैप्टर हुआ करता था, उसमें इंस्टीट्यूट ने 2000, मैं मेरे टाइम की बात बता रहा हूँ, मैं करके गया था, कई लोग छोड़ के गए थे, थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन एक चैप्टर में से पूछ लिए।
हम्म। हम्म।
तो कई बार इंस्टीट्यूट को पता चल जाता है फेल होने वाले क्या छोड़ के गए। तो मैं दो टिप्स दूंगा बच्चों को, पहला, पास्ट अटेम्प्ट क्वेश्चंस करने ही हैं, दूसरा, अ, पेपर आने से प-, पढ़ने के टाइम पे छोड़ना कुछ नहीं है, आपने अगर कुछ छोड़ा तो आपका नहीं होगा।
हम्म। ओके, तो सर मतलब हमने आपका टीचिंग देखा, आपका प्रैक्टिस देखा, आपका जॉब भी आप करते थे, तो इन तीनों में से अगर हम करें कंपेयर, तो आप क्या एडवाइस हो कि जॉब अच्छा है, टीचिंग अच्छा है कि प्रैक्टिस अच्छा है?
देखो ये एकदम है ना डाइवर्सिफाइड क्वेश्चन हो गया ना, तो मैं इसमें दो दो उठा के मैं जवाब देता हूँ। पहला मैं जवाब देता हूँ जॉब और प्रैक्टिस का।
प्रैक्टिस।
अगर आप ऐसे पर्सन हो जो सुबह नौ बजे जाकर पंच करेगा और छह बजे निकल के पंच करके निकलेगा और उसे सुकून रहेगा और उसको हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ इनकम चाहिए, तो उसे जॉब करनी चाहिए।
हम्म।
अब कोई ऐसा पर्सन रहेगा जिसकी सेटिंग पावर नहीं है, जो लगातार बैठ नहीं सकता, जो बॉस की सुन नहीं सकता, जो टारगेट, अगर कोई, वैसे हमारे सीएस में कभी टारगेट नहीं होते बट रिपोर्टिंग होती है, वो रिपोर्ट नहीं करना पसंद कर रहा है, तो उसे जॉब में नहीं प्रैक्टिसिंग में आना चाहिए।
हम्म।
और as far as teaching is concern, वही पर्सन टीचिंग में आए जिसका टीचिंग पैशन हो या टीचिंग जिसका लव हो।
पैशन।
मेरे साथ विकास सर है ना, विकास पालीवाल सर, गुरुजी है मेरे, हल्दीराम ग्रुप ऑफ कंपनीज में 2010 में उन्होंने अच्छी job, he was whole time company secretary over there, और at the age of 22-23 वो छोड़ दी उन्होंने, छोड़ दी उन्होंने, और वो इतना बड़ा पैसा सैलरी छोड़कर 2010 में बहुत अच्छा अमाउंट उनको मिल रहा था, वो छोड़कर वो टीचिंग में आए और सिर्फ 5-7 बच्चे पढ़ाने के लिए, 10 बच्चे पढ़ाने के लिए वो टीचिंग में आए और आज वो बहुत अच्छा कर रहे हैं।
हम्म। वाह।
अ, तो मेरा कहने का मतलब है कि वो क्यों सक्सेसफुल हुए, क्योंकि उनका पैशन था।
पैशन।
तो जॉब एंड प्रैक्टिस में क्या अच्छा है, इसका परफेक्ट आंसर ये है कि जिसको कंटिन्यूटी फिक्स अमाउंट चाहिए वो जॉब में जाए, जिसको रिस्क लेने में डर नहीं लगता वो प्रैक्टिस में आए।
और जिसका लव हो टीचिंग वो टीचिंग में जाए। मेरे नाना जी एक बात मुझे कहते थे हमेशा, है ना, मारवाड़ी में बोलते हैं नित हमेशा बड़ी होती है। नित का मतलब पर मंथ इनकम, वो हमेशा बड़ा होता है।
हम्म।
अगर किसी को पर मंथ फिफ्टी थाउजेंड मिल रहे हैं और ऐसे रेगुलर में कोई महीने के लाख सवा लाख कमा रहा है तो फिफ्टी थाउजेंड बड़े हैं अगर पर मंथ मिल रहे हैं।
कंसिस्टेंट।
कंसिस्टेंट, हाँ, नित मतलब कंसिस्टेंट, हर महीने पांच तारीख को फिक्स है, आएगा ही आएगा। तो अगर आप ऐसे टाइप के हो, कम रिस्क लेने वाले हो, तो गो विद जॉब। अच्छा, जॉब में सैलरीज मिलती है ना, मैं हमेशा अपने बच्चों को बोलता हूँ सीएस में है ना, एक बात पक्का है, सीएस करने के बाद हल्की सी सैलरी कम होती है। मतलब आपने सीएस कर लिया तो आपकी सैलरी थोड़ी कम हो, हो सकती है, डिपेंड्स आप कहाँ पे जॉब कर रहे हो। लेकिन CS plus four to five years experience या थ्री इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, फिर आप अपनी कैपेबिलिटी पे पैसा कमाओगे।
हम्म।
मेरे कई सारे फ्रेंड्स फिफ्टी लाख तक पहुंच गए हैं पर एनम जॉब में, राइट। कई सारे फ्रेंड्स अभी भी पच्चीस लाख पर एनम में है, और कई सारे फ्रेंड्स जो फ्रेंड्स कहें या जूनियर कहें, जो C S plus three four years of experience है, फाइव इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है, वो ट्वेल्व टू फिफ्टीन लाख में है।
हम्म।
तो यहाँ पे अब आपकी कैपेबिलिटी, आपकी डिसीजन मेकिंग, कि आप स्विच करना कितना जल्दी समझते हो, आप स्विच करना पसंद करते हो कि नहीं करते हो, तो जॉब में वैसे जाओगे।
हम्म।
प्रैक्टिस में तो अभी हमने डिस्कस किया, स्काई इज द लिमिट, आपको एक सेगमेंट पकड़ना है।
हम्म। हम्म।
और टीचिंग में अगर आपका प्यार है मेरी तरह <laughs> तो आओ, अदरवाइज तो
वाह, काफी मतलब ऐसा लग रहा है कि पूरा क्लियर हो गया है माइंड कि क्या किसमें जाना चाहिए। बट सर अभी देखो मेरे व्यूअर्स है स्टूडेंट्स, तो अभी वो दे रहे हैं एग्जाम्स, उन्हें आप लास्ट में जाते जाते कुछ एडवाइस देना चाहते हो?
हम्म देखो, मैं ना तीन एडवाइस देना पसंद करूंगा स्टूडेंट्स को, है ना। पहली एडवाइस ये है कि देखो, आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। कंसिस्टेंसी का मतलब क्या होता है, पढ़ाई करते टाइम पहले पढ़ो क्लास में, फिर उसको रिवाइज करो घर पे जाकर, और फिर उसे एक बार और रिवाइज करो। अभी कुछ एक जगह पे हमारी बात चल रही थी कि जो हम घर पे जाके रिवाइज करते हैं तो ट्वेंटी फोर आवर्स तक अगर रिवाइज कर लेते हैं, एक एक साइकोलॉजिकल आपने ही बताई थी वो वाली बात, मैं उसको आगे कैरी ऑन करता हूँ, ठीक है।
हाँ, ट्वेंटी फोर आवर्स एक ही दिन के अंदर,
अगर आप कोई टॉपिक पढ़ते हो, उसको पढ़ने के बाद क्लास में पढ़ते हो, ट्वेंटी फोर आवर्स में रिवाइज करते हो ना, तो कम से कम सेवन टू टेन डेज तक हंड्रेड परसेंट याद रहता है।
उससे भी लंबे समय तक रहता है सर।
बट एक बात और इसमें मैं एड ऑन कर रहा हूँ, सेवन टू टेन डेज में अगर आपने उसको फिर से रिवाइज कर लिया, आप एग्जाम तक नहीं भूलोगे, और जिसने एग्जाम में रिवाइज कर लिया वो लाइफ टाइम याद रह जाएगा।
दोबारा, हाँ हाँ हाँ। सर इसको सेम सर, इसको one is to one is to one revision strategy भी बोलते हैं कि जो आपने आज पढ़ा वो आप एक दिन बाद पढ़ रहे हो, एक हफ्ते बाद पढ़ रहे हो, एक महीने बाद पढ़ रहे हो।
एग्जैक्टली, हाँ, इसे कंसिस्टेंसी है ना, विकास सर क्लास में कई बार बोलते हैं, consistency, consistency and consistency is key to success, ठीक है।
हाँ। हम्म।
एक और बात मैं इसमें ऐड करना चाहूंगा कि आप है ना इधर उधर मत भटको, मॉड्यूल बेस रहो।
हम्म।
स्टडी मटेरियल बेस यानी कि मैंने कहा था मैं तीन बातें बता रहा हूँ।
हम्म।
सेकंड बात मैं बताना चाह रहा हूँ, आप मॉड्यूल बेस रहो।
हम्म।
Now what is the meaning of module base? जो आईसीएसआई ने आपको कंटेंट दिया है ना, वो बहुत अच्छा है। मैं मेरा बताता हूँ, ठीक है। मेरा जो कंटेंट है ना, वो पूरा एज इट इज आईसीएसआई से लेकर उसमें बुलेटिंग वगैरह करके और वैसे जमा रखा है। आईसीएसआई ने अपने मॉड्यूल में इस बार बहुत सारे क्वेश्चंस भी डाले हैं, मैंने वो भी ले लिए।
हाँ।
तो अभी क्या, आप, आप जैसे आपने है ना मॉड्यूल पढ़ लिया, मॉड्यूल के क्वेश्चंस कर लिए, फिर पास्ट अटेम्प्ट क्वेश्चंस कर लिए, अब कुछ बचा ही नहीं।
हम्म। एक्चुअली बट बच्चे नहीं समझते सर ये, कोई शॉर्टकट दो।
तो हाँ हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। तो आप किसी क्लासेस पे मत जाओ। आप जैसे मैं मेरा देखो, मैं किसी क्लासेस को ना नेगेटिव बात नहीं कर रहा, मैं किसी की पॉजिटिव बात नहीं कर रहा, मैं, मैं मेरी खुद की बता देता हूँ, ठीक है। अ, कि जैसे मैंने क्या किया, मॉड्यूल का कंटेंट उठाया, वर्डिंग्स मॉड्यूल किया, मैंने मॉड्यूल के क्वेश्चंस उठाए, उसको अपने हिसाब से आंसर्स लिख दिए।
क्वेश्चन।
सेम टू सेम मैंने पास अटेम्प्ट क्वेश्चंस उठाए, उसके अपने हिसाब से आंसर लिख लिए, उसको कंपाइल करके एक बुक बना दी। अब मैं कहूँ कि वो मेरे नोट से नहीं, वो मॉड्यूल ही है वो पूरा, बट ये है कि वो सुंदर मॉड्यूल है जिसको समझने में आपको आसानी रहे।
हाँ, मॉड्यूल है। शॉर्टकट, हाँ।
हाँ, शॉर्टकट मॉड्यूल है जिसको आपको समझाने में, समझने में आसानी रहेगी। तो स-, पहला तो कंसिस्टेंसी, दूसरा मॉड्यूल बेस्ड पढ़ाई, और तीसरा कुछ भी छोड़ने नहीं वाली बात। आप कुछ छोड़ोगे नहीं ना अगर, तो आपका कंफर्म है कि क्लियर होगा ही होगा।
क्लियर।
आप चाहो तो मैं आपको ग्रुप वाइज बता दूं क्या, वन ग्रुप टू ग्रुप वाला एक चीज मैं बच्चों को बताना चाहता हूं मैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर।
देखो क्या होता है कि कुछ बच्चे हैं ना, अ-, अभी हमारे इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, सी एस ई ई टी हो रहा है जुलाई में, एग्जीक्यूटिव होगा दिसंबर में। तो कुछ बच्चों को लगता है कि हम लोग बोथ ग्रुप दिसंबर में दे दें, संभव नहीं है।
हम्म।
आप बोथ ग्रुप अगर दिसंबर में दोगे ना तो आपके पास इतना टाइम ही नहीं, इतना सारा वास्ट सिलेबस है।
मैं यही बताती हूँ इनको।
तो जुलाई में जो पास हुआ है वो सिंगल ग्रुप ही दो। वैसे नहीं, वैसे सॉरी मैं, मैं, मैं भूल गया, जुलाई वाला वैसे सिंगल ग्रुप के लिए ही एलिजिबल होता है। मैं मई वाले की बात कर रहा था, मई की बात कर रहा था।
हाँ।
जो मई वाला जो बच्चा है ना, जैसे, अ, जुलाई से पहले एग्जाम होता है, अ, अप्रैल में, ज-, फर्स्ट जनवरी में होता है, फिर अप्रैल या मई में होता है, मई में होता है, सॉरी मई में होता है।
मई। मई में होता है, हाँ।
तो अभी मई में एग्जाम हुआ, पंद्रह बीस मई को रिजल्ट आया।
फिर जुलाई।
अभी भी मैं मानता हूं कि ये वाला जो भी टाइम है ना, इंस्टीट्यूट कहता है बोथ ग्रुप दे दो, बट आपको एक बार सोचना है कि आप बोथ ग्रुप दे पाओगे कि नहीं दे पाओगे। पहले क्या होता था, जैसे आपने सीएस फाउंडेशन से पास किया या सी एस ई ई टी से, आपने
फाउंडेशन मेरे टाइम पे सही था सर, वन ईयर का गैप।
वन ईयर का गैप था, वो जो गैप था ना वो बोथ ग्रुप के लिए था।
हाँ। हाँ।
अच्छा, सबके लिए एप्लीकेबल नहीं, like you are intelligent person, मैं जहां तक समझ पाया हूं, तो आप जैसे लोगों के लिए दोनों ग्रुप देना बेटर हो सकता है, but I am not intelligent person, वो आपको खुद को देखना पड़ेगा।
हम्म। उस अरे इंटेलिजेंट नहीं हो और सब कुछ हो रहा है, टीचिंग हो रही है, प्रैक्टिस हो रहा है।
<laughs> तो मुझे ऐसा लगता है कि आप बोथ और वन में थोड़ा सा सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए।
आप तैयारी कर सकते हो बहुत साथ में दो, नहीं तो एक एक करके दो।
Okay, thank you so much sir, what an insightful session.
Yes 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 yes. <laughs>
मतलब इतने कम टाइम में इतना कुछ सीखने मिला है मुझे खुद को, and it was amazing sir, thank you for your valuable time.
ना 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 ना, आप आप बहुत अच्छे पॉडकास्ट कर रहे हो। मैं इसमें आपको कहना चाहूँगा, मैं पहले भी आपके चार पांच पॉडकास्ट अभी देख चुका हूँ। अच्छा लगता है कि आप एक्सपीरियंस लोगों को लाते हो, उनसे आप बात करते हो, स्टूडेंट तक बात पहुंचती है। पता है, you nowadays what I can see is you are face of our fraternity, मुझे ऐसा फील होता है।
अरे sir thank you so much sir,
तो आप इस तरह के पॉडकास्ट करते रहो। So I I am more thankful कि आप कई बार हम बात बताना चाहते हैं and you are becoming a mediator who will show the whole mass, whole company secretary, either they are aspirant और they are professional, they will get to know. तो I am thankful to you.
thank you so much sir, thank you.
Thank you.